आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही डिलिशियस, बहुत ही क्रीमी पनीर बटर मसाला, वो भी बिना क्रीम के। फ्रेंड्स, इसे मैंने एकदम नए तरीके से बनाया है और इसे बनाना इतना सिंपल है कि कोई भी इसे झटपट आसानी से बना पाएंगे। और आज हम इसे सर्व करेंगे तंदूरी बटर नान के साथ, जिसे मैंने बनाया है बिना तंदूर के। ये रेसिपी वीडियो इससे पहले मैंने शेयर किया है। Hello friends, welcome to sritamas kitchen. तो दोनों रेसिपीज़ को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। पनीर बटर मसाला बनाने के लिए यहाँ मैंने 250 ग्राम फ्रेश पनीर को क्यूब्स में काट लिया है। अब एक पैन में एक टेबलस्पून तेल डाल देंगे, इसे अच्छे से फैला लीजिए। अब हम गरम तेल में पनीर के पीसेस रख देंगे और मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड से पनीर को लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। एक मिनट बाद पनीर को इस तरह से पलट दीजिए और दूसरे साइड को फ्राई कर लीजिए। तो इस तरह से उलट पलट कर पनीर को दोनों साइड से लाइट गोल्डन करके फ्राई कर लिया है। इससे ज़्यादा पनीर को और नहीं फ्राई करना है, नहीं तो पनीर हार्ड हो जाएगा। तो इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए। पनीर को साइड में रख के अभी मैं ग्रेवी की तैयारी कर लेती हूँ। उसके लिए आधा इंच अदरक को छोटे पीसेस में काट लिया है। उसी के साथ एक मिर्च को राफली चॉप किया है। अब और थोड़ा सा अदरक को छोटे जुलियन में चॉप कर लेती हूँ। साथ ही में ग्रेवी के लिए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को राफली काट लिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता और काजू लिया है। अब उसी पैन में बची हुई तेल के साथ एक टीस्पून बटर डाल के बटर को मेल्ट कर लीजिए। बटर से पनीर मसाला का स्वाद लाजवाब आएगा। जैसे ही तेल और बटर गर्म होता है, इसमें थोड़ा सा खड़े गरम मसाला डाल दीजिए। यह मैंने एक छोटी इलायची, दो लौंग, एकदम थोड़ी सी जावित्री और एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा लिया है। उसी के साथ अदरक के टुकड़े और हरे मिर्च भी डाल देना है और मसाले को एक मिनट भून लीजिए। एक मिनट बाद 25 ग्राम काजू डाल के काजू को लाइट गोल्डन करके फ्राई कर लेंगे। काजू फ्राई होने के बाद इसमें टमाटर ऐड कर दीजिए, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट हल्का सा टमाटर को काजू के साथ भून लेंगे। इसमें थोड़ा सा ताज़ा धनिया पत्ता चॉप करके डाल देना है। अगर आप इसमें प्याज लहसुन डालना चाहते हैं तो इस वक्त प्याज लहसुन को थोड़ा सा भून लीजिए। अभी टमाटर को अच्छे से पका लेते हैं। एक मिनट हल्का सा भून के इसमें बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं। मसाले को मिक्स करते हुए और एक मिनट इसे पका लीजिए। फिर इसमें आधा कप पानी डाल के इसे ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। काजू को आप पानी में भिगोकर भी ले सकते हो। सात मिनट बाद ढक्कन खोलकर आप देख सकते हो टमाटर हमारा बढ़िया पक गया है, सॉफ्ट हो चुके हैं।
साथ साथ काजू भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अभी गैस बंद करके इसे ठंडा होने देती हूँ। इसमें मैंने काजू डाला हुआ है, इससे सब्ज़ी में एक क्रीमीनेस आएगा और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से ग्रेवी में कलर अच्छा आएगा। ठंडा होने के बाद इसे एक ब्लेंडिंग जार में डाल के इसमें हल्का सा पानी मिला के इसका फाइन पेस्ट बना लेती हूँ। और आप देख सकते हो ग्रेवी हमारी एकदम स्मूथ हो चुकी है। स्मूथ, क्रीमी, बहुत ही मज़ेदार ग्रेवी बन गई है। यहाँ पर एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम कर लिया है। गरम तेल में आधा टीस्पून जीरा डाल के जीरा को चटकने देते हैं। अभी इसमें जुलियन में कटा हुआ अदरक डाल दीजिए। अदरक और जीरा को कुछ सेकंड्स फ्राई करके फिर इसमें चौथाई टीस्पून चीनी ऐड कर दिया है। इस वक्त थोड़ी सी चीनी डालने से ग्रेवी का कलर और स्वाद दोनों ही बहुत ही अच्छा आएगा। तो तीनों मसालों को भून के फिर इसमें आधा टीस्पून हल्दी और चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए। हल्दी और लाल मिर्च को डालते वक्त गैस का फ्लेम एकदम लो पे रखिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएँगे और ग्रेवी का टेस्ट बढ़िया नहीं बनेंगे। फिर इसमें अपने यहाँ पे जो टमाटर अदरक का ग्रेवी बनाया था ना, वो डाल देते हैं। तो अच्छे से सभी को मिक्स कर लीजिए। अभी हमें ये ग्रेवी को अच्छे से उबाल लेंगे। तो इसे अभी लो टू मीडियम फ्लेम पे मसाले को चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो उसी जार में थोड़ा सा पानी मिला के इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। अभी इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे कि चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर देती हूँ, नमक डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार। तो मसाले को अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेना है। अभी ये ग्रेवी को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है। तो इसमें अभी एक टेबलस्पून बटर ऐड किया है। इससे ग्रेवी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। आजकल हम बहुत ही हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने बहुत ही कम मात्रा में बटर का इस्तेमाल किया है, पर आप अपने हिसाब से बटर कम ज़्यादा ले सकते हो। आप देख सकते हो बटर डालने के साथ साथ ही ग्रेवी का टेक्सचर कितना स्मूथ, कितना सिल्की बन गया है। चार पाँच मिनट ग्रेवी को भूनने के बाद अभी यहाँ पे फ्राइड paneer, कटे हुए धनिया पत्ता और दो स्लिट किए हुए हरी मिर्च डाल देते हैं। उप्स, <laughs> इतना धुआँ निकल रहा है ना, मेरे कैमरा के लेंस में धुआँ आ गया है। सॉरी दोस्तों, आई होप कि आप समझ सकते हो। तो सभी को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
तो paneer के साथ ना अभी हमें ये ग्रेवी को दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेना है। दो से तीन मिनट paneer को ग्रेवी के साथ भूनने के बाद आप देख सकते हो ये पनीर बटर मसाला हमारा कितना बढ़िया बन गया है। बिना क्रीम, बिना प्याज लहसुन के बहुत ही लाजवाब ये पनीर बटर मसाला हमारा बन गया है। paneer हमारा एकदम सॉफ्ट है और साथ-साथ ग्रेवी हमारा एकदम स्मूथ सिल्की बने हैं। आज हम ये बहुत ही डिलीशियस पनीर बटर मसाला को बटर नान के साथ सर्व कर रहे हैं, जिसका रेसिपी वीडियो मैंने इससे पहले शेयर किया है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो इस तरीके से आप भी बना लीजिए ये पनीर बटर मसाला और इसके साथ आप पुलाव बना सकते हो, नान बना सकते हो, कुलचा बना सकते हो, पराठा बना सकते हो। सभी रेसिपी है मेरे चैनल पे, तो इसके लिए ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा sritamas kitchen चैनल को। और ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक के बटन में क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ, तो मेरी चैनल को देखते रहिएगा। Thank you, take care.